भगवान के मंदिरों की मान्यताएं अक्सर हमें चौंका देती हैं और ऐसी ही एक अद्भुत मान्यता के साथ जुड़ा हुआ है प्रयागराज का नागेश्वर नाथ महादेव मंदिर। इस मंदिर की एक अनोखी परंपरा है जो हर किसी को आश्चर अचकित कर देती हैं आये जानते हैं इस मंदिर की रहस्य में कहानी प्रयागराज में स्थित नागेश्वर नात महादेव मंदिर में भक्त अपनी मनोकामनाओं की पूर्थी के लिए ताले लगाते हैं मंदिर के महंत शिवम मिश्रा बताते हैं कि अब तक मंदिर में 3,000 से अधिक ताले लग चुके हैं भक्त यहां आते हैं और दीवारों पर ताला लगाकर अपनी इच्छाएं पूरी होने की प्रार्थना करते हैं जब उनकी मनोकामना पूरी होती है तो वे अपनी चाबी लेकर ताला खोलने वापस आते हैं महंत शिवम मिश्रा के अनुसार यहां मंदिर लगभग 500 साल पुराना है और इसकी स्थापना मुगलकाल में हुई थी मंदिर की दीवारों पर अर्बी या फार्सी भाषा में लिखे शब्दिस की प्राचीनता और मुगलकालीन स्थापना की पुष्टी करते हैं पहले यहां मंदिर समतल जमीन से उँचाई पर था लेकिन समय के साथ सडके उँची हो गई और मंदिर अब पांच फीट गहराई में स्थित है इस मंदिर में ताला लगाने की परंपरा एक अनोखा तरीका है अपनी किस्मत बदलने का भक्तगण यहां ताला लगाकर अपनी मनोकामनाएं पूरी करने की प्रार्थना करते हैं और जब उनकी इच्छाएं पूरी हो जाती हैं तो वे ताला खोलने के लिए वापस आते हैं यहाँ परंपरा मंदिर की दीवारों पर लगे हजारों तालों से सपश्ट रूप से दिखाई देती है लोकल 18 के लिए प्रयागराज से रजनी श्यादव की रिपोर्ट